V-Guard presents कौन जीत रहा है, को powered by Sensodyne and Vimal. बोलो जुबां केसरी।
यूपी में अब तक तीन चरणों में 26 सीटों पर चुनाव संपन्न हो चुका है, जबकि 13 मई को 13 सीटों पर चुनाव है, जिसमें पांच ऐसी वो सीटें हैं जो चर्चित हैं, जिसमें बड़े चेहरे चुनावी मैदान में हैं। कहीं अमित शाह के करीबी चुनावी मैदान में हैं तो कहीं akhilesh yadav चुनावी मैदान में हैं। इसके अलावा कई ऐसे सीटें हैं जो आ, सबसे चर्चित, जैसे कानपुर की सीट सबसे बड़ी सीट मानी जाती है, उन्नाव की सीट है, लखीमपुर खीरी की सीट है, आ, कन्नौज और इटावा है। हमारे साथ इस मुद्दे पे बातचीत करने के लिए विशाल जी हैं हमारे सहयोगी। विशाल जी, जो चौथा चरण है जिसपे तेरह सीटों पे चुनाव हो रहा है, पांच ऐसी सीटें हैं जो उन्नाव, इटावा, कन्नौज, लखीमपुर खीरी और कानपुर, इन सीटों को लेकर के आपको क्या लगता है इस बार रिजल्ट कैसा रहेगा?
देखिए, एक एक सीटों की बात करनी होगी और 2019 में तेरह में से तेरह सीटें बीजेपी ने जीती थी। इस बार थोड़ा सा आंकड़ों का अंतर हो सकता है। तो सबसे पहले बात करेंगे जहां पर बीजेपी हो सकता है हार जाए या फिर बड़ी कड़ी संघर्ष में फंसी हुई है, वो है कन्नौज की सीट।
यानी कन्नौज, कन्नौज से शुरू करते
बिल्कुल कन्नौज की सीट, जहां से ऐन वक्त पर akhilesh yadav मैदान में उतरे और पहले ये था कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, बाद में उन्होंने कहा कि नहीं तेज प्रताप लड़ेंगे, फिर आखिरी वक्त पर जब वहाँ कार्यकर्ताओं ने विरोध किया फिर वो खुद ही मैदान में गए। उसके बाद से लगातार वो फील्ड में हैं वहाँ पर और उनके जाने के बाद से समीकरण एकदम बदल गया है। आपको 2014 और 2019 की मैं बात बता दूं कि इन दोनों चुनाव में डिंपल यादव चुनाव वहां से लड़ी थी और महज 20,000 से कम अंतर से वो 2014 में जीती और 2019 में 20,000 से कम अंतर से ही वो चुनाव हार गई थी। ये सीट आमतौर पर देखा जाए तो अंठानवे के बाद से समाजवादी पार्टी के कब्जे में रही है। akhilesh yadav यहाँ से खुद कई बार सांसद गए हैं। तो ये माना जा रहा था कि ये सीट जो 2019 में सपा ने हारी तो उसकी एक टीस थी akhilesh yadav की कि डिंपल यादव यहाँ से चुनाव हार गई। तो उसके बाद अब डिंपल यादव का लोग कह रहे हैं कि बदला लेने के लिए खुद,
akhilesh yadav बदला लेने के लिए गए।
हाँ लोग कह रहे हैं, मतलब कार्यकर्ता कह रहे हैं, सपा के कार्यकर्ता। लेकिन देखिए वहाँ पर जो समीकरण बन रहे हैं अभी तक, आज हम नौ मई को बात कर रहे हैं और अभी तक जो समीकरण बन रहे हैं वो लड़ाई काफ़ी ही दोनों तरफ से मजबूत लड़ी जा रही है। कन्नौज में यादव और मुस्लिम मिलकर किसी को जिता सकें ऐसा समीकरण नहीं है। ऐसे में आपको दो तीन जातियां चाहिए होंगी, चाहे लोध हो या फिर पाल समाज हो, ये जातियां आपके साथ जब तक नहीं आती हैं सपा के साथ तब तक ये जीत मुश्किल होती है। इस बार लोधों में टूट देखी जा रही है जो सपा के फेवर में है। इसके पीछे एक आपको याद होगा सुब्रत पाठक का भी ऑडियो वायरल हुआ था, वो वीडियो भी था जिसमें उन्होंने कहा था कि लोध वोटरों को लेकर कमेंट किया था। इसके अलावा ऐन वक्त पे आप सोचिए कि श्यामलाल पाल जो कि सपा के प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए, इसके पीछे पूरी रणनीति हो रही है कि सपा के प्रदेश अध्यक्ष बनाने के पीछे की पूरी रणनीति कन्नौज के मद्देनजर देखी जा रही है। कन्नौज, इटावा, फर्रुखाबाद में पाल वोटरों की संख्या काफ़ी ठीक ठाक है। इस वजह से ऐन वक्त पे सपा ने अपने पाल वोटरों को अपने पाले में लाने के लिए ये एक दांव चला है। जो अभी तक जो ग्राउंड रिपोर्ट आ रही है उस हिसाब से ये दांव akhilesh yadav का सटीक बैठता दिख रहा है। हालांकि अभी कल अमित शाह ने वहाँ पर रैली भी की कन्नौज में और बड़ी भीड़ थी।
परिवारवाद पे भी बड़ा हमला बोला।
बिल्कुल परिवारवाद पे बड़ा हमला बोला और सुब्रत पाठक के लिए प्रचार किया। सुब्रत पाठक वहाँ पर बड़े नेता के रूप में उभरे हैं, डिंपल यादव को हराया है और माना जा रहा है कि उनके साथ ब्राह्मणों का वोट, सवर्णों का वोट और कई पिछड़ी जातियों और कुछ दलितों का वोट है। इसमें देखिए सबसे बड़ी बात क्या होगी, एक्स फैक्टर होगा दलितों का वोट। खासतौर पर कन्नौज सदर में देखिए दलित अच्छी संख्या में है, उनका वोट कहाँ जाता है, क्या वो बसपा की तरफ जाते हैं या भाजपा की तरफ जाते हैं या सपा की तरफ जाते हैं। अगर वो बसपा की तरफ जाते हैं तब भी सपा को फायदा होगा, लेकिन अगर वो भाजपा की तरफ जाएंगे तो जाहिर सी बात है सपा नुकसान उठाएगी। तो
असीम अरुण को मंत्री बना के रखा है कन्नौज से, तो क्या दलित नहीं जाएंगे बीजेपी के साथ?
देखिए उसमें अभी तक जो इनपुट आ रहा है उसमें ये है कि दलितों के अंदर बसपा को लेकर खास तौर पर रुझान है और जो भी दलित बसपा से टूट रहे हैं वो दोनों दलों में बराबर रूप से जा रहे हैं, चाहे वो सपा हो या फिर भाजपा हो। अब इसी पे फैक्टर निर्भर करेगा कि दलित किधर जाएं। और दूसरा सबसे अहम है कि akhilesh yadav किस तरीके से चुनाव लड़ते हैं। अभी तक जितना भी इनपुट आ रहा है कि पूरा यादव कुनबा, akhilesh yadav की बेटी डिंपल यादव से लेकर सब कोई अब कन्नौज में कैंप कर रहा है और कन्नौज में गली गली प्रचार किया जा रहा है। akhilesh yadav निश्चित तौर पर वहां पर सुब्रत पाठक पर अभी तो भारी ही हैं और ये लीड हो सकता है एक लाख के लमसम हो।
हमें लगता है अखिलेश के चुनाव लड़ने से एक जो अंदर खाने विरोध होता था, गुटबाजी होती थी, तेजू अगर लड़ते, तेज प्रताप जिनको पहले टिकट दिया था, आ, अगर वो लड़ते तो अंतर विरोध भी बहुत सारी चीज़ें होती, विरोध हुआ तभी टिकट बदला। तो अखिलेश के लड़ने से भी परिस्थितियां बदली हैं, जो एक गुटबाजी होती है वो हमें लगता है ख़त्म हो गई और लोगों को जोड़ने की कोशिश, बहुत सारे लोग अखिलेश से भी सीधे जुड़ना चाहते होंगे कि अखिलेश भविष्य के नेता हैं, ये भी सब चीज़ें तो होंगी।
देखिए akhilesh yadav पहले से मन बना के बैठे थे कि हमें कन्नौज नहीं लड़ना है, लेकिन वो ये मान कर चल रहे थे कि कन्नौज की लड़ाई काफ़ी टफ होगी, इसीलिए वो पिछले दो तीन महीनों से लगातार कन्नौज के जितने भी नाराज नेता थे उनसे बात कर रहे थे। जो बगावत कर सकते थे उनको टाइट किया गया। इसके अलावा जो इधर उधर बिखरा संगठन था उसको सही किया गया। उसके बाद तेज प्रताप यादव को उन्होंने कैंडिडेट बनाया, लेकिन कार्यकर्ताओं ने वहां पर विरोध कर दिया कि हम लोग जो एकजुट हुए थे वो सिर्फ akhilesh yadav के नाम पर एकजुट हुए थे, तो अगर आप नहीं जाते हैं तो फिर ये टकराव की स्थिति सपा के अंदर ही आ जाएगी। इसी वजह से akhilesh yadav को समझ में आ गया कि तेज प्रताप अगर वहां चुनाव लड़ेंगे तो चुनाव फंस जाएगा, जैसे डिंपल यादव का पिछली बार फंस गया था। इसलिए अखिलेश खुद मैदान में उतरे। अखिलेश के मैदान में उतरने से आप देखिए कि सपा के कार्यकर्ता मोबिलाइज हो चुके हैं और सपा के कार्यकर्ता मोबिलाइज होने के साथ साथ उत्साह अलग लेवल का है। आप अगर वीडियो देखिए, पूरा यादव कुनबा से लेके हर मतलब प्रदेश के बड़े सभी सपाई नेता इस समय कन्नौज में, हाँ
सारे नेता चाहते हैं कि अखिलेश की निगाहों में मैं आ जाऊं, पूरा कुनबा समाजवादी जुटा हुआ
हाँ बिल्कुल, अगल बगल की सीटों के भी कई सपाई नेता इस समय कन्नौज में ही प्रचार कर रहे हैं। मैनपुरी में प्रचार खत्म हो गया तो वहां से लोग आ गए और बदायूं से प्रचार खत्म हो गया। पश्चिमी यूपी की 26 सीटों पे, सॉरी पूरी तीन चरण की 26 सीटों पे प्रचार खत्म होने के बाद वहाँ के जितने बड़े नेता हैं, चाहे वो प्रत्याशी रही हों, चाहे इकरा हसन का भी कल आपने वीडियो देखा कि कन्नौज में वो प्रचार कर रही थी, ऐसे ही हर कोई प्रचार कर रहा है। हरेंद्र मलिक भी देखे गए थे प्रचार करते हुए, तो वो एक है फैक्टर। तो सुब्रत पाठक के लिए ये लड़ाई बहुत मतलब टफ हो चुकी है, मेरा मानना है।
वो तो है। इसी की बगल की सीट इटावा है, akhilesh yadav और डिम्पल मैनपुरी से लड़ रही हैं, अखिलेश कन्नौज से लड़ रहे हैं, तो उसका फर्क क्या इटावा पे पड़ेगा? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी लगातार वहां चुनाव जीतती चली आ रही है। इटावा को लेकर के क्या?
देखिए, इटावा पे अभी मेरी बात हो रही थी इटावा के अपने रिपोर्टर से ही, तो उन्होंने कई समीकरण समझाए। 2014-2019 में इस सीट पर बीजेपी ने जीत दर्ज की थी, उससे पहले ये सपा इस सीट पे जीतती आई थी। लेकिन 2019 में सपा बसपा का गठबंधन था, उसके बावजूद भी एक लाख से एक लाख अधिक वोटों से यहाँ से सपा हारी थी। तो इस बार आ, क्या समीकरण बदला है मैंने पूछा, तो इस बार जो समीकरण बदला है कि सपा ने जो कैंडिडेट दिया है जितेंद्र दोहरे को, वो पहले बसपा में थे, बसपा का लगभग वो दो बार जिला अध्यक्ष रह चुके हैं और तेरह चौदह साल का उनका बसपा का अनुभव है। वो इस समय आ गए हैं सपा में और उनको कैंडिडेट बना दिया। तो बसपा के जितने भी वोटर हैं उनको वो जानते हैं और उनकी जो दलित वोटरों में पकड़ है वो मजबूत मानी जाती है, खासतौर पर दोहरे बिरादरी में, दोहरे जो दलितों में दोहरे कम्युनिटी है उसके अंदर। आप देखिए कि अभी जब मेरी बात हो रही थी तो वो आंकड़े बता रहा था कि लगभग वहाँ पर दो से ढाई लाख दोहरे वोटर हैं जो पिछली बार भाजपा की तरफ गए थे और इस बार वो लामबंद दिख रहे हैं। इसके अलावा औरैया साइड में कुछ जहाँ पर ब्राह्मणों की नाराजगी है, अभी परसों औरैया में भी जी रामजी शुक्ला और ये बाकी लोग ज्वाइन भी किए हैं, तो उसका भी इम्पैक्ट ये दिख रहा है कि ब्राह्मण कुछ न कुछ टुकड़ा हिस्सा वो सपा की तरफ शिफ्ट हो रहा है। तो इसका असर तो सपा वहाँ मजबूती पे है, लेकिन रामशंकर कठेरिया को आप हल्का नहीं कह सकते बीजेपी के जो प्रत्याशी हैं, क्योंकि वो लगातार पाँच साल फील्ड में रहे हैं, उन्होंने कई काम भी करवाए हैं स्थानीय लेवल पे, और वो बड़े नेता हैं। आप आप जानते होंगे कि वो मंत्री भी रह चुके हैं केंद्र में, साथ में एस सी एस टी आयोग के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। तो वो बिल्कुल वो लड़ाई बड़ी टफ है और वहाँ पर सब कुछ इस पे होगा कि दलित किधर जाते हैं।
यानी लड़ाई आप वहाँ टफ मान रहे हैं, रोचक मान रहे हैं।
देखिए कन्नौज में भी वही फैक्टर है कि दलित कहाँ जाते हैं, और इस बार भी यहाँ पर भी दलित फैक्टर है। अगर बसपा को छोड़कर, बसपा या फिर भाजपा को छोड़कर दलित सपा की तरफ आते हैं तो इसमें मजबूती सपा को होगी। और बाकी वो चूँकि यादव परिवार का गढ़ी का ही सीट रहा है, 2014 2019 में वो हारे हैं, उससे पहले वो जीते हैं, तो माना जा सकता है कि वो सीटें, वो सीट भी इटावा की जो सीट है वो टफ है।
कन्नौज की बगल की सीट कानपुर और उन्नाव है। हम बात उन्नाव की करेंगे जहां से साक्षी जी महाराज चुनाव जीतते चले आ रहे हैं। इस बार समाजवादी पार्टी से अनु टंडन चुनावी मैदान में हैं, जबकि बसपा ने एक सीनियर पत्रकार थे अशोक पांडे, उनको चुनावी मैदान में उतारा है। तो कानपुर का क्या लग रहा है सियासी मिजाज? अनु टंडन
उन्नाव का, उन्नाव का, उन्नाव का आपने उन्नाव का देखिए, उन्नाव में मेरा मानना है कि अनु टंडन पिछली बार कांग्रेस से लड़ी थी और ठीक ठाक वोट पाई थी।
जी जी उन्नाव का।
जिस हिसाब से कांग्रेस को बाकी सीटों पे वोट मिला उससे उसकी तुलना में उनको ठीक ठाक वोट मिला था। इस बार वो सपा से लड़ रही हैं और वहाँ पर निर्णायक होता है ब्राह्मण वोट। अब ब्राह्मण वोट किधर जाएगा इस पर सब कुछ निर्भर करता है। लेकिन मेरा मानना है कि जो पिछली बार लीड थी साक्षी महाराज की, उस लीड को अगर देखें तो ये सीट बीजेपी के लिए आ, आसान लगती है, उस हिसाब से टक्कर होती नहीं दिख रही है अनु टंडन और उसमें, क्योंकि इसके पीछे एक और रीज़न है कि वहाँ पर आ, आ, कोई माने या ना माने, लेकिन वो आ, जो उन्नाव रेप केस के आरोपी कुलदीप सिंह सेंगर का भी मामला वो पूरा असर डालता है उस पूरे इलाके में। दूसरा क्या है, साक्षी महाराज के साथ उनकी जाति के भी वोट आ जाते हैं, उसके अलावा पिछड़ी जाति में उनकी ठीक ठाक पकड़ है, अगड़ों में भी ठीक ठाक पकड़ है, तो इसलिए वो ठीक ठाक वो अम्ब्रेला, जातियों का अम्ब्रेला वो बना लेते हैं। और वहाँ पर मुस्लिम बहुत ज़्यादा नहीं है देखा जाए तो। तो सपा का वहाँ थोड़ा सा हमको लगता है कि कमज़ोर पक्ष यही है अनु टंडन के आने के बाद। हालांकि अनु टंडन चुनाव अच्छा लड़ रही हैं, अभी तक जितना भी इनपुट आया वो अच्छा लड़ रही हैं, तो लेकिन अभी भी साक्षी महाराज
साक्षी जी महाराज इतने अंतर से जीते थे, वो चीज़ें आसान नहीं लग रही कि अनु टंडन कवर कर पाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल यही हमको भी लगता है।
बगल की सबसे चर्चित उद्योग नगरी जिसको उत्तर प्रदेश का कहा जा रहा है, कानपुर की सीट, जिसपे एक बीजेपी से पत्रकार चुनावी मैदान में है अवस्थी जी, और आ, समाजवादी पार्टी कांग्रेस से आलोक मिश्रा जी हैं, तो उस सीट पे क्या लग रहा है, सबसे बड़ी सीट मानी जाती है, उस सीट को लेकर के आपका क्या अनुमान है, इस बार किस पाले गेंद जा सकती है?
देखिए, कानपुर की सीट इस बार मतलब 10 से 15 दिन पहले अगर आप किसी से बात करते तो चाहे बीजेपी का वोटर हो या सपा या कांग्रेस का वोटर हो, कहा जाता कि भाई कौन है ये प्रत्याशी, क्योंकि आप दोनों लोगों को मान लीजिए कि रमेश अवस्थी,
हाँ, दोनों प्रत्याशियों की यही हो रहा था, कोई पहचानने से लगभग में अधिकतर लोग इनकार कर दिया रहे हैं,
हाँ कोई नहीं पहचानता है दोनों प्रत्याशियों को। आप वो ट्रेन वाला वीडियो तो देखा ही होगा कि रमेश अवस्थी की जगह पर किसी और को माल्यार्पण कर दिया गया, और फिर आलोक मिश्रा को भी कोई नहीं पहचानता है। तो 10-15 दिन पहले लोग बड़ा कह रहे थे कि हाँ को, को, कोई प्रत्याशी है, देखा जाएगा, वोट दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। लेकिन नरेंद्र मोदी का जब रोड शो होता है उसके बाद से पूरे हालात बदल गए हैं। नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रोड शो के बाद से वहाँ पर बीजेपी एक बढ़त बना ली है और वो बढ़त हर रोज़ बढ़ती जा रही है। वहीं आप देखिए कि ना पिछले 10 से 15 दिनों के अंदर कांग्रेस में बड़ी टूट हुई है। कांग्रेस के कई बड़े नेता पाला बदलकर बीजेपी में चले गए। ये भी वजह है सबसे बड़ी बात कि बीजेपी वहाँ और मजबूत होती जा रही है। प्रत्याशी भले ही जैसे बाकी जगहों पर प्रत्याशी से कोई मतलब नहीं होता है, बीजेपी का सिंबल ही काफ़ी।
यानी <clears throat> बीजेपी का सिंबल और मोदी का चेहरा भारी पड़ रहा है कानपुर में।
बिल्कुल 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 वो भारी पड़ रहा है। और चूंकि आलोक मिश्रा कांग्रेस से लड़ रहे हैं, लेकिन आलोक मिश्रा के साथ उस हिसाब से समीकरण तो उनके फेवर में है। अगर देखा जाए ब्राह्मण, मुस्लिम और बाकी यादव और बाकी समीकरण जो बनना है वो उनके फेवर में है, लेकिन हालात फेवर में ग्राउंड पे नहीं नजर आ रहे हैं। आप देखिए कि हालात इसलिए नहीं फेवर में आ रहे हैं क्योंकि बीजेपी का वो गढ़ रहा है। ठीक है, दो चुनाव दो चुनाव बीजेपी जीता है, ने जीता है, उससे पहले तीन बार लगातार श्री प्रकाश जायसवाल वहाँ से, हाँ नहीं उनके भाई आए हैं, अभी वो नहीं आए हैं, तो उनके भाई भी अब आ गए हैं बीजेपी में।
प्रकाश जायसवाल थे, वो बीजेपी में आ गए।
तो ये सीट बड़ी हमको लग रही है कि बीजेपी के लिए ये बढ़त दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, खासतौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रोड शो के बाद से ही।
लेकिन जो कानपुर के टिकट के दावेदार कई और सारे लोग थे, सतीश महाना जो स्पीकर थे विधानसभा के अभी हैं, एक और विधायक बगल के बिठूर के हैं, ये लोग खबर आ रही थी कि इंटरनल विरोध कर रहे हैं, तो उसका असर बीजेपी पे नहीं पड़ रहा है?
नहीं, ये निश्चित तौर पर ये खबर पहले थी कि ये लोग विरोध कर रहे हैं, लेकिन आपको याद होगा कि वहाँ पर एक बड़ी बैठक हुई थी संगठन की, जिसको अमित शाह ने लिया था। उसके बाद से वहाँ पर वो सिर्फ कानपुर नहीं, आप बगल वाली सीट अकबरपुर में भी विरोध हो रहा था भोले सिंह का, वहाँ पर उनका आरोप था कि हमारे विधायक हमारा साथ नहीं दे रहे हैं। लेकिन जब वो बैठक हुई उसके बाद से सभी लोग, चाहे वो विधायक, सांसद, विधायक, पार्षद, जितने भी संगठन के लोग हैं, वो बीजेपी के प्रत्याशी के पीछे लग गए हैं और उनको जिताने का एकदम लक्ष्य निर्धारित कर लिया है और वो लक्ष्य दिया गया है हाई, पार्टी हाईकमान की ओर से। तो जब से अमित शाह की बैठक हुई, उसके बाद से पार्टी के लोग एक तरीके से लाइनअप हुए और दूसरे बात कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जैसे ही रोड शो हुआ, उसके बाद से माहौल पूरा कानपुर का बदल गया है। लोग प्रत्याशी से ज़्यादा सिंबल पर चर्चा कर रहे हैं।
एक सबसे चर्चित सीट राय लखीमपुर खीरी है, जहां से मंत्री अजय टेनी चुनावी मैदान में हैं, गृह राज्य मंत्री हैं। विधानसभा के चुनाव के पहले जब उनके बेटे ने कुछ किसानों पे आरोप लगा था कि गाड़ी चढ़ा दी थी, जिसमें कई किसानों की मौत हो गई, उनको फिर से चुनावी मैदान में उतारा है। क्या लगता है वहाँ किसानों की नाराज़गी महंगी पड़ेगी या फिर इस बार फिर से टेनी, चूंकि अमित शाह चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए कहा था कि इस बार टेनी को जिताइए, हम बड़ी जिम्मेदारी देंगे, तो क्या फिर टेनी इस बार चुनावी चुनावी मैदान से देश की सबसे बड़ी पंचायत में पहुंच जाएंगे?
देखिए, लखीमपुर खीरी का पूरा समीकरण जो है वो टेनी के आसपास ही घूमता है। आप आरोप भलवे उनके बेटे पे लगे और सुप्रीम कोर्ट से अभी वो पेरोल पे बाहर हैं, लेकिन पूरा समीकरण अजय मिश्रा टेनी के आसपास ही लखीमपुर का घूमता है। यही वजह है कि केंद्र सरकार ने उनको मंत्री पद से भी नहीं हटाया था। वो अभी उस कांड के बाद, उतने बड़े कांड के बाद, तिकुनिया कांड के बाद भी केंद्रीय गृह राज्य मंत्री बने रहे थे। विपक्ष ने बहुत विरोध किया था कि उनको हटाया जाए, लेकिन बीजेपी ने नहीं हटाया, क्योंकि बीजेपी ये जान रही थी कि अजय मिश्रा टेनी का वहाँ पर रुतबा कितना बड़ा है और इस इलेक्शन में वो रुतबा दिखता भी है कि वहाँ से सपा ने उत्कर्ष वर्मा को टिकट दिया है। पहले चर्चा थी कि रवि वर्मा को देंगे, लेकिन रवि वर्मा ऐन वक्त पे कांग्रेस में चले गए और बड़ा विरोध हुआ। कांग्रेस कांग्रेस उस सीट को चाहती थी कि हमको ये सीट मिल जाए और रवि वर्मा, हाँ कि हाँ हाँ
प्रियंका डटी हुई थी क्योंकि प्रियंका ने शामिल कराया था, लेकिन अखिलेश भी अड़े हुए थे चूंकि पार्टी छोड़ के गए हैं तो मैं टिकट नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो वो वहाँ पर रवि वर्मा अगर लड़ते हैं तो लड़ाई थोड़ी बहुत टक्कर की होती, लेकिन अभी जो इनपुट आ रहा है कि नाराज़गी के बावजूद, चाहे किसानों में नाराज़गी है या फिर सिखों में नाराज़गी है, लेकिन उसके बावजूद भी टेनी वहाँ पर मजबूत दिखाई दे रहे हैं। जो हमारे पास अपने हमारे रिपोर्टर इनपुट दे रहे हैं उस हिसाब से कि वहाँ पर अभी भी अजय मिश्रा टेनी काफ़ी मजबूत हैं। कुर्मियों में जिस उत्कर्ष वर्मा को टिकट दे के सपा ने कोशिश की थी कि कुर्मी वोट एक तरफा हमारी तरफ आएगा, लेकिन अभी भी कुर्मियों में एक बड़ा हिस्सा सपा की ओर न जाकर भाजपा की ओर बना हुआ है। यही वजह है। अच्छा, चूँकि ब्राह्मण कैंडिडेट हैं टेनी जी, तो उनके साथ ब्राह्मणों का भी एक बड़ा तबका लगा हुआ है। तो उस सीट पर उत्कर्ष वर्मा के लड़ाई तो लड़ ही रहे हैं, लेकिन उत्कर्ष वर्मा के लड़ाई लड़ने के बावजूद भी अजय मिश्रा टेनी मजबूत हैं।
भारी पड़ रहे हैं।
बिल्कुल।
ये तो विधानसभा में भी उन्होंने बता दिया, विधानसभा के चुनाव में लखीमपुर खीरी में
बिल्कुल, उसके तिकुनिया कांड के बाद ही विधानसभा हुआ था और सभी सीटें बीजेपी जीत गई। लोग कह रहे थे कि लखीमपुर खीरी से मैसेज जाएगा, पूरा विपक्ष कह रहा था, प्रियंका से लेके अखिलेश तक कह रहे थे कि यहाँ से एक मैसेज जाएगा पूरे प्रदेश में जब ये सीटें सभी हार जाएगी सपा, ओ सॉरी भाजपा, लेकिन सपा वहाँ सब सीटें हार गई। आप देखिए टेनी का किस हिसाब से लोगों में पकड़ या फिर पॉलिटिकल रुतबा है, तो वो एक अभी भी दिख रहा है क्योंकि वो खुद चुनाव लड़ रहे हैं, तो इसलिए पॉलिटिकल रुतबा दिख रहा है उस सीट पर। और अभी 21 है, हम 20 भी नहीं कहेंगे, अजय मिश्रा टेनी वहाँ पर 21 हैं और उत्कर्ष वर्मा अभी 19 पर हैं। अब देखिए 2-3 दिनों में अगर समीकरण बदलता है तो बदल पाएगा, नहीं तो फिलहाल तो टेनी आगे चल रहे हैं।
चुनाव जब एक बार चढ़ जाता है तो पीछे ऊपर नीचे दूसरी पार्टी को उसको जो गैप है बराबर करना बहुत मुश्किल होता है। अगर अजय मिश्रा का चुनाव चढ़ गया तो मुझे नहीं लगता कि।
बिल्कुल, और इस बार सपा और बसपा अलग भी लड़ रहे हैं, हमें ये भी देखना होगा कि सपा बसपा अलग लड़ रहे हैं। पिछली बार दोनों साथ थे, उसके बावजूद टेनी एक बड़े मार्जिन से जीत कर आए थे, तो इसलिए ये कह पाना बड़ा मुश्किल है कि इस बार टेनी हार रहे हैं, ये फिलहाल तो नहीं दिख रहा है और अभी प्रेजेंट टाइम में वो रेस में आगे हैं।
तो अभी हमारे साथ विशाल जी ने आपको जानकारी दी कि पांच सीटों पे क्या चुनावी मिजाज है, जिन अगले चरण में जो चुनाव चूँकि तेरह मई को है इन पांच सीटों पे, इसके साथ साथ बाकी बची सीटों की भी जानकारी हम आपको देते रहेंगे और आप टीवी नाइन देखते रहिए। पंकज चतुर्वेदी, लखनऊ।